CCTV system पुश कर आपको भी इंस्टॉल करके दिखाना है चलिए देखते हैं आप कितने टाइम में ये टास्क कम्प्लीट करते हैं तो टाम स्टार्ट नौ Welcome to GLM Institute, Digital Electronic Security Systems ट्रेनिंग में एक मात्र एग्रेसर नाम यानि की GLM Institute है GLM Institute द्वारा पिछले 10 वर्जों जे Digital Electronic Security System से सम्मधित कोर्सेज की ट्रेनिंग दी जा रही है हमारे पास Security System से सम्मधित सारे ही कोर्सेज उपलब्ध हैं Advanced CCTV Camera and Networking, Fire Alarm System, Video Door Phone, Biometric and Door Access System, Intrusion Detection, Alarm System, Building Intercom और Office Intercom, Telephone System जब कोर्सेज आप ओनलाइन या फिर ओफलाइन जॉइन कर सकते हैं GLM Institute से कोर्स करके आप भी देश विदेश में जॉब कर सकते हैं या फिर अपना खुद का बिजनस शुरू कर सकते हैं GLM Institute ISO Certified है, CBC Certified होने के साथ साथ MSME Government of India से भी Certified है 1500 से भी ज्यादा Positive Google Reviews होने के साथ 20,000 से भी अधिक YouTube सब्सक्राइबर से साथ GLM Institute आज इंडिया की No.1 Institute बन चुकी है अधिक जानकारी के लिए 9619447939 पर Call या WhatsApp करें लॉग इन करें www.glminstitute.com और स्वान टाइम, इंकम लाइफ टाइब अधिकली एक्यूप्मेंट्स अगर आप बोले तो क्या-क्या इसमें यूस किया है समादान बदाए लोग साथ से इसमें Ad Channel का DVR है तो चार कैमेरे लगा हुए सर और एक HDMI लगा हुआ है VGA एक लगा हुआ है VNC लगा हुआ है चार और SMPS लगा है SMPS का क्या रोले इसमें क्या होता है SMPS से Switch mode power supply इसको camera को supply दिता है तो बेसिकली चार कैमेरे का setup लगाने के लिए ये सारा कुछ material यहां पर लगेगा यहां पर सारा कुछ practical ही है हमने 4 channel DVR यहां पर 8 channel हमने यूस किया hard disk, CCTV, SMPS power supply, display, CCTV cable, PLC video connector and DC power connector माइक, router, LAN cable यहां रहेंगे आगे अगे जब आपको बताऊंगा advanced installation तो advanced installation में काफी कुछ सीखेंगे अपड़ेंस के आपने के बाले में सीखेंगे then इसमें hardware, software, networking, mobile पर connect करना, automation करना, calling and SMS system setup करना काफी सारी ऐसे जीज़े सीखेंगे आप और अर्थिंग चेक करना पता पाएंगे तो इसको AC-DC कहां पर रखके आपने चेक करना AC-DC को सबसे पहले multimeter को एना AC के लिए old के उपर चेक करेंगे 200 200 200 250 240 240 600 600 600 पर रखेंगे और चेक करेंगे प्लस मैनस Okay एक बार DC चेक करेंगे इसके दूप DC वोल्ट चेक करेंगे DC के लिए OFF करके 20k पर चेका ठीक है यह यहां से DC output होना चेक करेंगे लिखाएंगे Okay कि ने वेदू आरी है 12 यह पूरा CCDB system इंस्टॉल तराया गया हैंट्सन प्रेक्टिकल क्लास